मूवी की स्टार्ट होते ही हमें एक आदमी दिखाया जाता है जो कि एक बच्चे के रूम में जाता है और वो बच्चा सो रहा होता है और ये आदमी शूट करके उस बच्चे को मारने वाला होता है मगर इसे पहले कि वो उस बच्चे पर गोली चलाता उस रूम का दर्वाजा अपने आप से ही खुल जाता है तब वो आदमे डरते डरते उसी तरफ ही गोले चला देता है गोले की आवाज सुन कर वो बच्चा फोरान उड़ जाता है और वो आदमे बच्चे को देख कर रोने लगता है जिससे वो बच्चे को मार ही नहीं पाता इसके बाद हमें एक अजायलम दिखाया जाता है जहां पर हमें एक कपल को देख पाते हैं जिनने वाइफ का नाम जैसी होता है और उसकी हस्बेंड का नाम मार्क होता है वो लोग अजाइलम में एक बच्चे को अडॉप्ट करने आई थे क्योंकि कुछ अर्सा पहले ही उनका बच्चा बात टब में डूबने की वज़े से मर गया अपनी बच्चे को खोकर वो दोनों काफी दुखी थे इसलिए उन्होंने डिसाइड किया कि वो एक बच्चे को अडॉप्ट कर लेंगे अजाइलम में उन्हें एक तकरीबन आठ साल की बच्चे के बारे में बताया जाता है जिसका नाम कोडी होता है और कोडी की मदर की डेथ तब ही हो गई जब वो तीन साल का था और उसके बाद कोडी को दो और फैमिलिस ने अडॉप्ट कर लिया जिनमें एक फैमिली के लोग तो अच्छे नहीं थे जिबकि दूसरी फैमिली कोडी को अकेला ही घर पर छोड़ कर वहां से चली गई कोडी की ये कहानी सुने की बाद वो लोग उसे ही अडॉप्ट करने का फैसला कर लेते हैं यहाँ पर हम ये जान पाते हैं कि कोडी वो ही बच्चा है जिसे हमनी मोवी के स्टार्ट में भी देखा था यानि वो बच्चा जिसे वो आदमी शूट कर रहा था फिर वो दोनों husband wife कोड़ी को adopt करके अपने घर पर अपने साथ ले आते हैं कोड़ी चोके ये काफी well mannered बचा था कोड़ी को butterflies काफी पसंद थी जैसी और Mark को भी कोड़ी ये काफी अच्छा बचा लगता है इसके बाद हम देखते हैं कि उसी रात को कोड़ी जैसी और Mark के सोने के बाद एक acid drink पीता है जिससे उसको नीन ना आए next day वो लोग एक अच्छी स्कूल में कोड़ी का admission करवा देते हैं वही पर एक बच्ची से कोड़ी की friendship होजाती है हम देखते हैं कि जैसी और Mark कोड़ी को पाकर काफी खुश थे और वो उसे बिलकुल अपने बच्चों की तरह एक ट्रेट कर रहे थे और अपने बच्चे को खोने की जो tension उनको थी वो उससे भी आईस्ता आईस्ता निकल रहे थे लेकिन फिर एक रात वोडरिंक ना लेने की वज़े से कोड़ी को नीन दा जाती है और तभी पूरे घर में कहीं से अलग-अलग तरह की डिफरेंट कलर्स की बटरफ्लाइज आ जाती है अब जैसी और मार्क को तो ये बात काफी अजीब लगती है मगर वो फिर भीस बात पर ज्यादा दिहान नहीं देते मार्क उन में से एक बलू कुलर की बटरफ्लाइज पकड़ लेता है ताकि वो उसे कोड़ी को दे सके क्योंकि कोड़ी को बटरफ्लाइज बहुत ज्यादा पसंद थी लेकिन जैसे कोड़ी की अपने रूम में आँख खुलती है वहां से सारी की सारी बटरफ्लाइज अपने आप से ही गाईब हो जाती है और मार्क ने जो बटरफ्लाइज कोड़ी के लिए पकड़ी होती है वो भी गाईब हो जाती है पिर अगले दिन कोड़ी जब स्कूल से घर वापिस आता है तब उसे गर में उन दोनों husband wife के साथ उनके बच्चे की पिच्चर नजर आती है ये जैसी और मार्क का वो बच्चा था जो मर चुका था कोड़ी इस बच्चे के बारे में उन लोगों से पुछता है तब मार्क उसे बताता है कि ये मेरा बेटा है जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहा और उस रात कोड़ी एक बार फिर से सो जाता है और इस बार उने बटरफ्लाइस के साथ साथ उनका मरा हुआ बेटा भी नजर आ जाता है तब वो दोनों हैस्प hält वािफ अपनी बच्चे को दे कर काफी हैरान रह जाते है जैसी अपनी बच्चे को हग करती है जिबकि दूसरी तरफ कोड़ी की आंग खुल जाती है जिससे वो बटरफ्लाइस और उनका बच्चा दोनों ही गायब हो जाते है इसके बाद कोड़ी उन दोनों husband wife से सोरे बोलता है कि रात को मैंने dream देखे थे जो मुझे नहीं देखने चाहिए थे कोड़ी की ये बास सुन कर वो दोनों husband wife फोरां समझ आते हैं कि कोड़ी जब भी सोता है उसके dreams reality में change हो जाते हैं कोड़ी ने सोने से पहले butterfly's और उनकी मरे हुए बेटे को देखा था इसलिए वो कोड़ी के dream में आए और सब कुछ real में हो गया जैसे को जब इस बात का realize होता है तो वो अपने बच्चे को देखने के लिए कोड़ी का इस्तामाल करती है वो कोड़ी को अपने बच्चे की बाते बताने लगती है और उसकी videos और pictures दिखाती है जिससे रात को सोते ही कोड़ी को फिर से उनके मरे हुए बच्चे का dream आ जाता है अब जाहिर सी बात है कोड़ी के dream में वो बच्चा आ गया तो real में भी वो अपने parents के पास आ गया वो कोड़ी का एक night में अथा फिर हम देखते हैं कि Mark जैसी के इरादे समच चुका था कि वो कोड़ी को इस्तमाल कर रही है अपने मरे हुए बेटे को देखने के लिए ये बात मार को काफी बुरी लगती है इसी वज़े से वो अपने मरे हुए बच्चे के सारी pictures उसके सारी videos remove कर देता है जिससे होगा ये कि अगली बार जैसे कोड़ी को use नहीं कर सकेगी next day कोड़ी स्कूल जाता है स्कूल में एक student जो काफी rude होता है और वो कोड़ी को काफी परिशान करता है हम देखते हैं कि कोड़ी क्लास कतम होने की बाद वहीं पर ही सो गया है और तब ही हम वहाँ पर एक बार फिर से उसी ड्राउनी entity को देख पाते हैं जो कुछ वहाँ पर हो रहा था वो सब कुछ कोड़ी की friend भी देख लेती है यहाँ पर हम समझ पाते हैं कि कैंकर आखिर है क्या चीज़ कैंकर असल में कोड़ी का nightmare है यानि कोड़ी ने उसके बारे में जरूर सोचा होगा और इसी nightmare से बचने के लिए कोड़ी वो ड्रिंक भी लिया करता था जिससे ना तो वो सोएगा और ना ही वो कैंकर उसके ड्रीम में आएगा इसके बाद कोड़ी अपने घर पर चला जाता है अब उस nightmare की वज़ेसे कोड़ी बिलकुल डरा हुआ होता है इसलिए वो डिसाइड करता है कि वो अपने ही सोएगा लेकिन जैसी नाटिस करती है कि कोड़ी नहीं सो रहा है इसलिए वो उसके दूद में सोने की मेडिसन मिला देती है उससे पीते ही मेडिसन का असर होता है और कोड़ी ना चाहते हुए भी सो जाता है और एक बार फिर से जैसी और मार्क का मरा हुआ बच्चा उनके घर पर आ जाता है लेकिन देखते ही देखते उनका वो बच्चा कैंकर में बदल जाता है उसे देखकर जैसी और मार्क बहुत ज्यादा डर जाते हैं और मार्क जल्दी से जाकर कोड़ी को जगाने की कोशिश करता है लेकिन अब क्यों कि जैसी ने कोड़ी को नी इनकी मैडिसन दी थी इसी वज़े से वो नहीं जाकता जिससे कैंकर मार्क पर अटैक करके उसे गाइब कर देता है लेकिन इससे पहले कि कैंकर अब जैसी पर अटेक करके उसे गाइब करता कोडी की आँख खुल जाती है जिससे कैंकर फोरन गाइब हो जाता है कोडी उठकर देखता है कि वहाँ पर जैसी जोके भी होश पड़ी हुई है लेकिन मार्क वहाँ पर नहीं है ये देखकर कोडी जल्दे से पुलिस को कॉल करके बुला लेता है वहाँ पर सारे evidence देखकर पुलिस का शक जैसी पर ही जा रहा था लाइक घर की हालत, कोडी की body से sleeping pills का मिलना वगेरा वगेरा और अब पुलिस का पूरा शक जैसी पर ही था कि अब वो अपने husband को वापिस लाएगी और Cody के साथ ऐसा क्यों होता है उसकी help करेगी इसलिए वो इसी नियत से उस asylum में जाती है और Cody की file को चुरा लेती है और उस file में उन दोनों families की information थी जिन्होंने Cody को पहले adopt किया था इसलिए जैसे उन families की लोगों से मिलने जाती है और ये वो ही आदमी था जिसने movie की start में Cody को shoot करके मारने की कोशिश की थी वो आदमी जैसी को बताता है कि Cody की nightmares की वज़े से मेरी wife भी काईब हो गई है मैंने अपनी wife को डूरने की बहुत कोशिश की लेकिन वो वापिस नहीं आई वो कहता है कि मैंने Cody को मारने की कोशिश भी की थी लेकिन Cody जो के एक बच्चा है मासूम है बेकसूर है इसलिए मैंने Cody को नहीं मारा इसके बाद जैसे एक hospital जाती है जहां पर Cody की मदर की death हुई थी वहाँ पर जैसे की जाने का मकसद ये था ताकि वो Cody की बारे में और जारा information ले सके फिर हम देखते हैं कि Cody काफी डरा हुआ था और वो बिल्कुल भी नई सो रहा था इसलिए Cody को जबरदस्ती injection दे कर सुला दिया जाता है उसी रात को जैसे Cody से मिलने के लिए उस अजायलम में आती है वहाँ जाकर जैसे देखती है कि अजायलम में हर तरफ अंतेरा चाया हुआ है और वहाँ की सारे वरकर्स बटरफलाई हैच में कैद हो गए थी वहीं पर जैसे को Cody की और भी जादा नाइट मिर्स देखने को मिलते है जिसमें जैसे का बेटा और उसका हैस्बेंड में शामिल था और वह लोग अब भूत बन गए थी और वहीं पर जैसे को कैंकर भी दिखाई देता है लेकिन जैसे कैंकर से बिल्कुल भी नहीं डरती बलकि वह उस कैंकर के पास जाती है और उसे एक बटरफलाई शेप पिलो दिखाती है जिससे वो कैंकर बिल्कुल रिलेक्स हो जाता है और बड़े गोर से उस पिलो को देखने लगता है तब जैसे उस कैंकर को हग कर लेती है और वो केंगर आइस्ता आइस्ता कोडी के रूप में आने लगता है और फिर देखते ही देखती गाइब भी हो जाता है फिर जैसे सोते हुए कोडी को ही अपने साथ ले जानने लगती है और अब कोडी की नाइट मेर्स अच्छे ड्रिम्स में बदल जाते हैं नेक्स डेज जैसी कोडी को उसकी मदर की एक डायरी देती है और उस डायरी में कोडी की मदर ने कोडी के बारे में बहुत सारे बाते लिखी हुई थी कोडी की मदर कोडी से बेहत प्यार करती थी और वो उसे जान से भी प्यारा था और कोडी के पैदा होने से पहले ही उसकी मदर को कोडी की इस एबिल्टी के बारे में पता था कि कोडी के ड्रीम्स और नाइट मेर रियालिटी में बदल जाते हैं कोडी की मदर को ये बात काफी अच्छी भी लगती थी कोडी की मदर को कैंसर था और इसी वज़े से कोडी की मदर के डेथ हुई थी और तब कोडी बहुत चोटा था तीन साल का था जहां पर उसने अपनी मदर की फाइल में कैंसर को कैंकर पढ़ लिया अब इस बिमारी की वज़े से कोडी की मदर की हालत काफी खराब हो गई थी कोड़ी अपनी मदर के हालत और कैंकर के बारे में ये सोचता था कि मेरी मदर को कैंकर ले गया अब क्योंकि कोड़ी कैंकर के बारे में इतना ज्यादा सोचता था जिसकी वज़ा से कोड़ी को नाइट में अजाने लगे और वो कैंकर को योड नहीं बलके कोडी की मदर ही थी कोडी की मदर उसे बटरफ्लाइज शेप पिलो पर सुलाती थी और इसी वज़ासे वो उस पिलो को देखकर रिलेक्स हो गई थी और यही वज़ा थी के कोड़ी को बटरफ्लाइज इतनी ज्यादा अच्छी लगती थी फिर रात को जैसी कोड़ी को एक अच्छे स्टोरी सुनाती है जिसमें गाइब हुए मार्क और उस आदमी की वाइफ और उस बच्चे के वापिस आने की बारे में बताती है फिर हम देखते हैं कि कोड़ी अपनी पॉवर्स अपनी एबिलिटीज पर कंट्रोल कर पा रहा था और अब वो गाइब हुए बाकी लोगों को भी वापिस ले आएगा और इसी के साथ ही ये मुवी यहीं पर एंट हो जाती है